तो आपको बता दें, जो राजनीति पार्टी पिछले कई दिनों से ये दावा कर रहा था कि बिहार में बड़ा खेला होने वाला है, वो खेला उसी पार्टी के साथ हो जाता है। ये खेला तब होता है जब विपक्षी दल के तीन विधायक एनडीए में शामिल हो जाते हैं। आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खोलते हैं तो चेतन आनंद और चेतन आनंद की मां को भद्दी भद्दी गालियां दी जा रही है। डबल मीनिंग में लवली आनंद को गालियां दी जा रही है। लड़की ये कहते हुए दिखाई दे रही है कि चेतन आनंद जाके अपनी मां लवली आनंद से पूछो कि उसके कुएं का पानी सूखा है या भर दिया गया है। पिछले दिनों बिहार की राजनीतिक गलियारियों में हलचल मची हुई थी। हलचल मचने का कारण बस एक ही था, बिहार में फ्लोर टेस्ट। जी हाँ बिल्कुल, बिहार में 12 तारीख को फ्लोर टेस्ट होने वाला था। फ्लोर टेस्ट में एनडीए ने अपनी सरकार बनाई। अब आप ये सोच रहे होंगे कि फ्लोर टेस्ट तो बीत गया, तो इसकी चर्चा हम आज और अभी क्यों कर रहे हैं? तो आपको बता दें, जो राजनीति पार्टी पिछले कई दिनों से ये दावा कर रहा था कि बिहार में बड़ा खेला होने वाला है, वो खेला उसी पार्टी के साथ हो जाता है, यानी कि विपक्षी दल के साथ एक बड़ा खेला हो जाता है। ये खेला तब होता है जब विपक्षी दल के तीन विधायक एनडीए में शामिल हो जाते हैं। आपको बता दें, आरजेडी का पाला छोड़ तीन विधायक एनडीए में अपनी सहमति जताते हैं। पहले चेतन आनंद, दूसरी नीलम देवी और तीसरे हैं प्रहलाद यादव। जी हाँ बिल्कुल, जिस बड़ा खेला का दावा आरजेडी के तरफ से किया जा रहा था, वो बड़ा खेला आरजेडी के ही द्वारा किया गया, लेकिन एनडीए के पक्ष में हुआ, जिसके बाद से बिहार में एनडीए की सरकार बनती है। बिहार में तो एनडीए की सरकार बन जाती है, तीन विधायक अल्टी पलटी भी हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही विधायक अल्टी पलटी होते हैं उसके बाद रडार पे आ जाते हैं चेतन आनंद। जी हाँ बिल्कुल, वही चेतन आनंद जिसके लिए, जिसको लेके अभी सोशल मीडिया पर चर्चा है। जी हाँ बिल्कुल, अगर आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म खोलते हैं तो चेतन आनंद और चेतन आनंद की मां को भद्दी भद्दी गालियां दी जा रही है। आपको बता दें, पिछले दिनों बिहार की राजनीति में ठाकुर का कुआं बड़ा ही चर्चा में था। जी हाँ बिल्कुल, मनोज झा जब संसद भवन में जाके ठाकुर का कुआं कविता पढ़ते हैं, जिसके बाद से चेतन आनंद और मोहन आनंद आ, सोशल मीडिया पर ठाकुर का कुआं को लेके पोस्ट करते हैं और ये भी कहते हैं कि जो हमारे समाज के लिए बोलेगा या फिर जो हमारे समाज पे टीका टिप्पणी करेगा तो हम चुप नहीं रहेंगे, हम आगे आके अपना आवाज उठाएंगे और हम जवाब भी देंगे। जिसके बाद से ठाकुर के कुएं को रिलेट किया जा रहा है लवली आनंद से। जी हाँ बिल्कुल, डबल मीनिंग में लवली आनंद को गालियां दी जा रही है। जैसे ही आरजेडी का दामन छोड़ चेतन आनंद एनडीए में आते हैं, जिसके बाद से उनकी मां की इज्जत को शर्मसार किया जाता है।
अब आप ये सोच रहे होंगे कि हम चेतन आनंद का चर्चा क्यों कर रहे हैं, तो चेतन आनंद का चर्चा करना काफी जरूरी है, क्योंकि पलटी तो तीन विधायक मारते हैं, लेकिन ना ही चर्चा होती है नीलम देवी की, ना ही चर्चा होती है प्रहलाद यादव की, चर्चा होती है तो चेतन आनंद की और चेतन आनंद के मां की। सोशल मीडिया पर एक पोस्ट काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक लड़की ये कहते हुए दिखाई दे रही है कि चेतन आनंद जाके अपनी मां लवली आनंद से पूछो कि उसके कुएं का पानी सूखा है या भर दिया गया है। जी हाँ, बिल्कुल इस तरीके से डबल मीनिंग करके चेतन आनंद की मां यानी कि लवली आनंद को गाली दिया जा रहा है। सोशल मीडिया पे एक और पोस्ट है जिसमें ये कहते हुए लोग नजर आ रहे हैं कि जाके अपनी मां से पूछो चेतन आनंद की कितनी बार उन्होंने लालू यादव के पास गई हैं अपने पति को छुड़वाने के लिए। जी हाँ, बिल्कुल, यानी कि मोहन आनंद की रिहाई के लिए। ये बात काफी चर्चा में है। जब से चेतन आनंद आरजेडी छोड़ एनडीए में शामिल हुए हैं, तब से उनकी घर की इज्जत को शर्मसार करते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं। आपको ये भी बता दें, कल चेतन आनंद विधानसभा में एक लाइन बोले, वो लाइन ये था कि अगर मेरे परिवार वालों को कोई कुछ बोलेगा तो मैं बख्शूंगा नहीं, और जहां तक पलटी मारने की बात है तो मैं पलटा नहीं हूं, बल्कि मैंने अपने हक के लिए आवाज उठाई, मैं आगे आया अपने हक को लेके, अपने समाज वालों के लिए, क्योंकि जहां ठाकुर के कुएं पे सवाल उठता है तो मैं भी तो उस ठाकुर के घराने से ही ताल्लुकात रखता हूं। तो आप अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें कि आखिर लवली आनंद को लोग भद्दी भद्दी गालियां क्यों दे रहा है, आखिर लवली आनंद का दोष क्या है, क्यों आखिर लोग लवली आनंद को टारगेट कर रहा है, और क्यों लवली आनंद को ये कहा जा रहा है कि पहले जाके तुम अपना कुआं देखो, उसका पानी सूखा है या उसका पानी भर रहा है, या फिर चेतन आनंद को लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं कि जाके तुम अपनी माँ का कुआं सबसे पहले देखो। जरा एक बार आप सोच के देखिए कि अगर किसी बेटे के पास उसकी माँ को इस तरीके से भद्दी गालियां दी जाए तो उस बेटे के ऊपर क्या कुछ गुजरेगा। आपकी प्रतिक्रिया इस पूरे मामले में क्या है? चेतन आनंद के बारे में आप क्या कुछ सोचते हैं? अपनी प्रतिक्रिया हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जय हिंद।